कोलकाता के R G Kar medical college and hospital के अंदर लेडी डॉक्टर की हत्या के बाद सीबीआई की टीम उन कातिलों का पता लगाने के लिए हर पैतरे आजमा रही है। दोस्तों सीबीआई की टीम ने अब कुछ ऐसा करी है जिसके बाद कहा जा रहा है मुख्य आरोपी संजय रॉय रोने लग गया। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों किस तरह से संजय रॉय के अलावा सात अन्य लोगों का नाम निकलकर सामने आया है। साथ ही साथ दोस्तों कॉलेज का जो प्रिंसिपल है इसके ऊपर भी विशेष निशाना है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों किस तरह से सात लोगों का पॉलीग्राफ टेस्ट करा गया और बताया जाता है संजय रॉय को जब अदालत में पेश करा गया तो जज साहब के सामने ये रोने लग गया। सवाल यह आता है दोस्तों कि क्या संजय रॉय ही असली आरोपी है? सीबीआई की टीम ने क्या क्या खुलासा करी है। इसके अलावा अस्पताल के अंदर लगे सी सी टी वी कैमरे, संजय रॉय का मोबाइल फोन, हॉस्पिटल स्टाफ से पूछताछ, इसके अलावा सेमिनार हॉल के अंदर मिले सबूतों के आधार पर सीबीआई की टीम ने अब क्या क्या खुलासा की है। इसके अलावा दोस्तों संजय रॉय के एक दोस्त का भी खुलासा हुआ है जिसका नाम सौरभ है। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको हम बताएंगे दोस्तों किस तरह से सीबीआई की टीम ने बड़ा बड़ा खुलासा करी है। इसके अलावा दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चलेगा लॉरेंस बिश्नोई के तेरह साल पुराने राज के बारे में। ऐसा राज का खुलासा हुआ दोस्तों जिसके बाद कहा जा रहा है लॉरेंस बिश्नोई भी मुसीबत में पड़ गया। एक एक करके तमाम बातों का खुलासा होगा, लेकिन सबसे पहले आप सबों को नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल, जय श्री महाकाल दोस्तों। और इस वीडियो को देखने वाले सभी भाइयों और सभी बहनों को हमारे तरफ से दिल से सलाम। दोस्तों पूरा देश केवल एक ही जवाब चाहता है कि इस लेडी डॉक्टर के साथ आखिर हुआ क्या और क्यों इसके साथ इस तरह की दरिंदगी की गई और वो कौन कौन दरिंदा है जिन दरिंदों ने मिलकर अपना हवस मिटाने के लिए इसका हत्या कर दिया। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं संजय रॉय के बारे में। आपको बता दूं दोस्तों यही वो संजय रॉय है जिसे गिरफ्तार करा गया था और इसके ऊपर आरोप है कि इसने ही अस्पताल के अंदर इस लेडी डॉक्टर के साथ रेप करा और रेप करने के बाद इसका मर्डर कर दिया। संजय रॉय के बारे में कहा जा रहा है तेईस अगस्त को इसे कोलकाता के सियालदह कोर्ट में पेश करा गया और कोर्ट में कुछ ऐसा हुआ कि जज साहब के सामने ही ये रोने लग गया। तो सवाल यह आता है दोस्तों कि संजय रॉय के साथ आखिर अदालत के अंदर ऐसा क्या हुआ, कोर्ट के अंदर आखिर ऐसा क्या हुआ कि संजय रॉय जज साहब के सामने ही रोने लग गया। दरअसल बताया जाता है संजय रॉय से यह पूछा जा रहा था कि तुम्हारा पॉलीग्राफ टेस्ट करवाना है, क्या तुम इस चीज के लिए मंजूरी देते हो? तो दोस्तों संजय रॉय जैसे ही पॉलीग्राफ टेस्ट का नाम सुना ये रोने लग गया। यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों यही वो पॉलीग्राफ मशीन है जिस मशीन के जरिए किसी भी दरिंदे के सच को बाहर निकाला जाता है। आप देख सकते हो दोस्तों लोग इसे झूठ पकड़ने वाला मशीन भी कहते हैं। और यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों इस पॉलीग्राफ मशीन की मदद से कई दफा ये पता लगाया गया है कि क्या सच है और क्या झूठ है। सवाल यह आता है संजय रॉय पॉलीग्राफ टेस्ट का नाम सुनकर आखिर रोने क्यों लग गया? और इसके अलावा दोस्तों सात अन्य लोगों का भी नाम निकलकर सामने आया है जिसका कि पॉलीग्राफ टेस्ट करा गया। दरअसल बताया जाता है कोर्ट के अंदर जब संजय रॉय से कई तरह का सवाल करा गया तो एक तो ये रोने लग गया, उसके अलावा जज साहब के सामने बोलने लग गया कि मैंने कोई गुनाह नहीं किया है।
दोस्तों बताया जाता है पॉलीग्राफ टेस्ट से पहले सीबीआई की टीम ने इससे पूछताछ एक बार फिर से करी। तो सवाल यह आता है कि सीबीआई की टीम ने इस कातिल से क्या क्या पूछताछ करी है। कहा जा रहा है दोस्तों सीबीआई की टीम ने इससे पूछताछ ये करी कि अस्पताल के अंदर आखिरकार तुम आठ अगस्त को क्या करने गए थे। तो दोस्तों इसने जवाब दिया कि मैं किसी अपने रिलेटिव को वहां एडमिट करवाने गया था। आपको बता दूं आठ अगस्त के रात को यह लेडी ट्रेनी डॉक्टर भोजन करने के बाद जाकर आराम करने लग जाती है और बताया जाता है संजय रॉय आठ अगस्त की रात कोठे पर जाता है। इसका एक दोस्त है जिसका नाम है सौरभ। सौरभ के साथ बताया जाता है ये कोठे पर जाता है अपना हवस मिटाने के लिए। दोस्तों इसके दोस्त सौरभ से भी सीबीआई की टीम ने पूछताछ करी है। इसके दोस्त सौरभ का यह कहना है कि आठ अगस्त की रात मैं और मेरा दोस्त संजय हम दोनों कोठे पर गए थे। दरअसल ये लोग अक्सर वेश्या के पास जाया करता था अपना हवस मिटाने के लिए। आठ अगस्त की रात इसका दोस्त बताता है कि ये बहुत ज्यादा परेशान था। आठ अगस्त की रात ये कोठे पर जाने के बावजूद भी किसी वेश्या से मिलता नहीं है, बल्कि कोठे से बाहर खड़ा रहता है। और उसके बाद इसका दोस्त सारा काम निपटाने के बाद कोठे से बाहर आता है। फिर इसका दोस्त चला जाता है अपने घर और ये सीधा चले आता है R G Kar medical college and hospital. तो सवाल ये आता है दोस्तों कि आखिर ये रात को अस्पताल क्यों गया था, और यही सवाल सीबीआई की टीम इससे भी पूछती है। तो संजय राय का यह कहना होता है कि हम अपने जिस रिलेटिव को हॉस्पिटल में एडमिट करवाए थे उसी को देखने के लिए गए थे। उसके अलावा दोस्तों सीबीआई की टीम इसे एक सी सी टी वी फुटेज दिखाती है, एक वीडियो दिखाती है जिसमें ऐसा देखा जाता है कि संजय रॉय अस्पताल के चौथी मंजिल पर बने गली में घूम रहा था। तो सीबीआई की टीम इससे पूछती है कि आखिर तुम चौथी मंजिल पर क्या करने गए थे। उसके बाद यह कहता है कि बस हम ऐसे ही घूमने गए थे। दरअसल बताया जाता है उस रात संजय रॉय के पास एक ब्लूटूथ डिवाइस था। जी हां दोस्तों, जिस डिवाइस का इस्तेमाल आप लोग गाना सुनने के लिए करते हो, तो इसके पास एक ब्लूटूथ हेडफोन था इसके कंधे पर। दरअसल बताया जाता है जिस रात इस लेडी डॉक्टर का हत्या करा गया था उस रात अस्पताल के अंदर जो संजय रॉय का सी सी टी वी फुटेज देखा गया है उसमें यह देखा जा रहा है कि संजय रॉय उस दिन बहुत ज्यादा हड़बड़ाया हुआ था, ये बहुत ज्यादा घबराया हुआ था। दोस्तों सीबीआई की टीम को इस बात का भी संदेह है कि ये पहले से ही दिमाग में बैठा रखा था कि इस रात इसका हत्या कर देना है, इसके साथ कुछ ना कुछ करके इसको किसी तरह से निपटा देना है। तो दोस्तों सीबीआई की टीम को जिस प्रकार का संदेह है उस संदेह को ये पूरा होने के लिए दे ही नहीं रहा था। बताया जाता है सीबीआई की टीम ने उसके बाद इससे एक और सवाल करी कि क्या तुम सेमिनार हॉल के अंदर भी गए थे। दरअसल आपको बता दूं अस्पताल के अंदर बने सेमिनार हॉल के अंदर ही इस लेडी डॉक्टर का पहले बलात्कार करा गया, फिर इसका मर्डर कर दिया गया। तो दोस्तों इससे यह भी पूछा गया कि क्या तुम सेमिनार हॉल के अंदर गए थे, तो इसने कहा कि नहीं, मैं सेमिनार हॉल के अंदर नहीं गया था। उसके बाद दोस्तों जब एक बार पुनः सीबीआई की टीम इससे पूछती है तो यह कहता है कि हाँ, हम सेमिनार हॉल के अंदर गए थे। तो दोस्तों ये जो कि कई तरह का झूठ पे झूठ बोला जा रहा था। आपको बता दूं सीबीआई की टीम के सामने इसने साफ साफ बोल दिया है कि मैंने इसका हत्या नहीं करा है, मैंने इसके साथ कुछ भी नहीं करा है। लेकिन सवाल यह आता है दोस्तों कि जिस सेमिनार हॉल के अंदर इसके साथ बदसलूकी करके इसका हत्या करा गया, लेडी डॉक्टर का जिस सेमिनार हॉल के अंदर मर्डर करा गया, उसी सेमिनार हॉल के अंदर से इसका ब्लूटूथ डिवाइस भी बरामद करा गया। जी हां दोस्तों, गाना सुनने वाला जो वो ब्लूटूथ डिवाइस था वो उसी सेमिनार हॉल के अंदर पड़ा हुआ था। तो सीबीआई की टीम इससे पूछताछ करते हुए बोली कि आखिर ये तुम्हारा ब्लूटूथ डिवाइस कैसे सेमिनार हॉल के अंदर गया। तो दोस्तों इसने साफ साफ बोला कि मैं कुछ नहीं जानता। तो इससे स्पष्ट हो जाता है दोस्तों कि ये जो कि सेमिनार हॉल के अंदर जाता भी है, इसके साथ रेप भी करता है और इसका मर्डर भी कर देता है। क्योंकि दोस्तों उस रात जिस तरीके से ये हड़बड़ाया हुआ था और ये खुद भी पहले बोला कि मैं सेमिनार हॉल के अंदर नहीं गया, फिर गया। तो दोस्तों दो तरह का जो ये बात बोल रहा है तो इससे स्पष्ट तो यही होता है कि ये सेमिनार हॉल के अंदर गया। लेकिन दोस्तों अभी भी सीबीआई की टीम के सामने एक चीज रहस्य बना हुआ है। रहस्य ये बना हुआ है कि संजय रॉय अकेले गया था या फिर इसके अलावा और भी कोई गया था। तो दोस्तों अब तक संजय रॉय ने किसी और के बारे में कोई नाम ही नहीं बताया है। आपको बता दूं हॉस्पिटल के अंदर लगे जितने भी सी सी टी वी कैमरे हैं, तमाम सी सी टी वी फुटेज को खंगाला गया है। और संजय रॉय के अलावा कॉलेज का प्रिंसिपल संदीप घोष के बारे में भी अच्छे से सीबीआई की टीम ने छानबीन की है। दरअसल बताया जा रहा है दोस्तों अस्पताल के अंदर एक बार फिर से संजय रॉय को लाया गया था और अस्पताल के अंदर एक बार फिर से क्राइम सीन को रिक्रिएट करा गया था। संजय रॉय से पूछा गया था कि किस तरह से तुम सेमिनार हॉल के अंदर प्रवेश किए, किस तरह से तुमने क्या क्या किया, सब कुछ इससे पूछा गया। लेकिन दोस्तों कहा जा रहा है सीबीआई की टीम के सामने ये सच लाना ही नहीं चाहता है। अगर एक सूत्र की माने तो संजय रॉय को सब कुछ पता है और दूसरे सूत्र की माने तो संजय रॉय को कुछ भी नहीं पता है। तो दोस्तों संजय रॉय अगर सब कुछ जानता है तो सब कुछ जानते हुए ये आखिर बता क्यों नहीं रहा है। और अगर संजय रॉय बेकसूर है तो इसके अलावा जो असली कातिल है उसके बारे में अब तक सीबीआई की टीम को पता क्यों नहीं लग पा रही है। दोस्तों सीबीआई की टीम के लिए भी ये बात एक बहुत बड़ा समस्या बनी हुई है कि आखिर असली कातिल है कौन, आखिर असली कौन कातिल है जिसने इस लेडी डॉक्टर का हत्या करा है। बताया जा रहा है दोस्तों सीबीआई की टीम ने इस मामले में सात लोगों के बारे में खुलासा की है। आपको बता दूं सीबीआई की टीम ने अब तक संजय रॉय के अलावा संदीप घोष पर संदेह की थी। इसके अलावा दोस्तों सीबीआई की टीम को अन्य सात लोगों पर भी संदेह हुआ तो उन सातों से भी पूछताछ करा गया। और आपको बता दूं अदालत ने इस बात का भी मंजूरी दे दी है कि तमाम लोगों का पॉलीग्राफ टेस्ट होना चाहिए। दोस्तों पॉलीग्राफ टेस्ट का नाम सुनकर संजय रॉय तो रोने लग गया। इसके अलावा जो कॉलेज का प्रिंसिपल है संदीप घोष, संदीप घोष को भी इस बात का डर सता रहा है कि कहीं इसका सच बाहर ना निकल जाए। क्योंकि दोस्तों संदीप घोष के बारे में बहुत सारे लोगों का यह मानना है कि कहीं ना कहीं इसका भी हाथ इस लेडी डॉक्टर की हत्या में है तो है। तो सवाल यह आता है दोस्तों कि सीबीआई की टीम ने जब पॉलीग्राफ टेस्ट करी है तो पॉलीग्राफ टेस्ट के बाद क्या क्या खुलासा हुआ, इसके बारे में चर्चा आगे करेंगे। दोस्तों फिलहाल चर्चा कर लेते हैं लॉरेंस बिश्नोई के पुराने राज के बारे में खुलासा हुआ है। जी हां दोस्तों, कहा जा रहा है लॉरेंस बिश्नोई के तेरह साल पुराने राज के बारे में खुलासा हुआ है। आपको बता दूं लॉरेंस बिश्नोई के बारे में आपको भी पता होगा कि इंडिया का ये फेमस गैंगस्टर है। और आपको बता दूं सलमान खान को धमकी देने के कारण, साथ ही साथ सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड के कारण लॉरेंस बिश्नोई कुछ ज्यादा ही मशहूर हुआ।
दोस्तों लॉरेंस बिश्नोई के बारे में हाल ही में जाकर एक नया खुलासा हुआ है। दरअसल बताया जाता है तेरह साल पहले, यानी कि साल दो हज़ार ग्यारह की घटना है, जब बताया जाता है ये डी ए वी कॉलेज चंडीगढ़ में पढ़ता था। दोस्तों बताया जाता है कॉलेज के अंदर का जो एक छात्र नेता था जिसका नाम था हरप्रीत सिंह ग्रेवाल, हरप्रीत सिंह ग्रेवाल के घर पर जाकर ये अपने दोस्तों के साथ मिलकर मारपीट करा था। बताया जाता है हरप्रीत सिंह ग्रेवाल के परिवार वालों को भी इसने परेशान करा था, घर के अंदर घुसकर इसने मारपीट कर लिया था। और आपको बता दूं तेरह साल के बाद आखिरकार कोर्ट ने फैसला सुनाई है। लॉरेंस बिश्नोई के साथ साथ इसका एक दोस्त है जिसका नाम है इंद्रप्रीत सिंह पैरी, इन दोनों के खिलाफ, इसके अलावा इसका कुछ दोस्त भी है, उन लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज करा गया है। तो दोस्तों लॉरेंस बिश्नोई के बारे में यह खबर निकलकर सामने आई है। तो दोस्तों कहा गया है कि कोर्ट के अंदर कानून भले ही अंधा होता है, लेकिन एक ना एक दिन तो फैसला हो ही जाता है। तो दोस्तों सवाल यह आता है कि जिस तरह से इस लेडी डॉक्टर का हत्या करा गया, हत्या के बाद जिस तरह से सी बी आई की टीम एक एक करके तमाम पैतरे आजमा रही है, क्या इन पैतरों को आजमाने के बाद सच का पर्दाफाश हो पाएगा? क्योंकि दोस्तों अब तक देखा जा रहा है कि संजय रॉय के अलावा सी बी आई के निशाने पर मुख्य रूप से कोई आ ही नहीं रहा है। एक तो प्रिंसिपल के ऊपर संदेह हुआ था कि यह भी असली कातिल हो सकता है, लेकिन अब तक दोस्तों देखा जा रहा है कि ये प्रिंसिपल संदीप घोष जो कि बचता ही जा रहा है। सवाल यह आता है दोस्तों कि इस मामले में अब तक बंगाल सरकार क्यों नहीं कुछ कर पा रही है। आपको बता दूं ममता बनर्जी के ऊपर भी बहुत सारे लोगों का आरोप है, बहुत सारे लोगों का यह मानना है कि इस लेडी डॉक्टर का जो हत्या करा गया है, इस हत्याकांड के बाद ममता बनर्जी कहीं न कहीं कॉलेज के इस प्रिंसिपल का भी साथ दे रही है। तो इस मामले में दोस्तों सी बी आई की टीम को अच्छे से इन्वेस्टिगेशन करने की जरूरत है। तो अब तक मैंने ये नहीं चर्चा करा दोस्तों कि सात लोगों के पॉलीग्राफ टेस्ट के बाद क्या क्या खुलासा हुआ। दरअसल दोस्तों कहा जा रहा है सी बी आई की टीम ने पॉलीग्राफ टेस्ट के बाद तमाम जानकारियों को अब तक गुप्त रखी है। तो जैसे ही जानकारियां निकलकर सामने आएगी मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से हमने चर्चा करा दोस्तों कि आठ अगस्त की रात संजय रॉय क्या क्या किया था। सी बी आई की टीम ने इसके दोस्त सौरभ से भी पूछताछ करी और पूछताछ के बाद सौरभ ने भी खुलासा करा। उसके अलावा दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको मैंने बताया कि संजय रॉय के अलावा सात अन्य लोगों के पॉलीग्राफ टेस्ट का मंजूरी दे दिया गया। उसके अलावा दोस्तों बताया जाता है इसके खिलाफ भी मांग करा गया था कि लाई डिटेक्टर टेस्ट होना चाहिए और आपको बता दूं अदालत ने इस बात के लिए भी मंजूरी दे दी है। तो संदीप घोष का भी लाई डिटेक्टर टेस्ट होगा। उसके अलावा संजय राय का पॉलीग्राफ टेस्ट हो चुका है और अब तक दोस्तों जानकारी निकलकर सामने आई है नहीं। उसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं संजय राय का जो वकील है उन्होंने भी अपना दलील पेश करा है। संजय राय के वकील का यह कहना है कि संजय को बेवजह फंसाया जा रहा है, इसने किसी भी तरह का अपराध किया ही नहीं है। सवाल यह आता है दोस्तों कि जिस सेमिनार हॉल के अंदर इस लेडी डॉक्टर का हत्या हुआ था, जिस सेमिनार हॉल के अंदर इसका बलात्कार करके इसका मर्डर कर दिया गया, उस सेमिनार हॉल के अंदर मर्डर के उस रात ये भी गया था। तो जब ये गया था तो इसका वकील कैसे बोल रहा है कि ये बेकसूर है? तो इस मामले में दोस्तों अभी भी सी बी आई की टीम लगी हुई है और आपको बता दूं, सीबीआई की टीम से हर किसी को आशा है, हर किसी को इस बात का उम्मीद है कि सीबीआई की टीम इस बेटी को इंसाफ दिला करके ही रहेगी। लेकिन दोस्तों इस बीच जिस तरह से संजय रॉय के अलावा किसी और आरोपियों के बारे में पता नहीं लग पा रहा है, इस मामले में सीबीआई की टीम को और भी पेचीदा तरीके से इन्वेस्टिगेशन करने की जरूरत है। हालांकि दोस्तों पॉलीग्राफ टेस्ट में कई बार ऐसा भी होता है कि सच सही सही सामने आता भी है और कभी कभी ऐसा भी होता है कि पॉलीग्राफ टेस्ट के जरिए सच का पता नहीं भी लग पाता है। तो दोस्तों मशीन पर कितना ही भरोसा किया जाए। उसके अलावा सेमिनार हॉल के अंदर बताया जाता है और भी कई तरह का सबूत मिला है। तो आगे जो भी जानकारियां निकलकर सामने आएगी मैं आप लोगों को देता रहूंगा। बाकी दोस्तों बहुत सारे लोगों का यह भी कहना है कि इसका सीधा एनकाउंटर होना चाहिए और ये जो संदीप घोष है इसके ऊपर भी लोगों का संदेह है। लोगों का कहना है कि संदीप घोष के बारे में भी अच्छे से सीबीआई की टीम को छानबीन करने की जरूरत है। तो देखते हैं दोस्तों कब तक इस लेडी डॉक्टर को इंसाफ मिल पाता है। लेकिन दोस्तों हमारे देश के अंदर जिस तरह से अलग अलग तरीके से लोग लोगों का बलात्कार करता जा रहा है, बहन बेटियां सुरक्षित नहीं है। अभी दोस्तों असम के नगांव के अंदर भी इस तरह की बड़ी वारदात देखने को मिली है। हालांकि दोस्तों नगांव के अंदर तीन दरिंदों ने बाईस अगस्त को पंद्रह साल की एक लड़की के साथ गैंगरेप करा था, जिसमें से दो आरोपियों को गिरफ्तार करा गया, जिसमें से एक आरोपी जो कि मारा गया जिसका नाम तफज्जुल इस्लाम था। तफज्जुल इस्लाम के बारे में बताया जाता है असम पुलिस ने उसे चौबीस अगस्त को गिरफ्तार कर ली थी। सवेरे चार बजे असम पुलिस की हिरासत से वो भागने लग गया और भागते भागते बताया जाता है तफज्जुल इस्लाम तालाब में कूदकर जान दे दिया। तो इस तरह से दोस्तों असम के अंदर घटना हुई। उसके अलावा दोस्तों देश के अलग अलग हिस्सों में इस तरह की वारदात देखने को मिली है। इस तरह से कई सारी ऐसी लड़कियां हैं जिसके साथ दरिंदगी के वारदात को अंजाम दी गई है। तो दोस्तों देश के अंदर इस तरह का वारदात जो कि रुकना चाहिए। किसी भी बेटी के साथ अगर कोई भी दरिंदगी करता है तो उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। सरकार को तो सीधा फांसी दे देना चाहिए ऐसे लोगों को। तो देखते हैं दोस्तों इस मामले में आगे क्या क्या होता है। लेकिन दोस्तों तमाम साक्ष्य के आधार पर अब तक संजय रॉय के अलावा किसी और के बारे में पता नहीं लग पा रहा है। तो देखते हैं अब सीबीआई क्या करती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे जो भी जानकारियां निकलकर सामने आएगी मैं आप लोगों को देता रहूंगा। लेकिन मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं दोस्तों कि क्या इस बेटी को इंसाफ मिलना चाहिए या फिर नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि आप में से ही बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कि कैंडल मार्च निकाले होंगे, आप में से ही ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो कि रैली निकाले होंगे, आप में से ही बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कह रहे होंगे कि we want justice. तो इनको जस्टिस मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, आप लोग कमेंट करके बताइए। बाकी आप लोग सावधान रहिए, सतर्क रहिए, कभी भी गलत काम मत कीजिए। जय हिंद, राम राम सारे भाइयों को। मिलता है अगले नए वीडियो में नई खबर के साथ। तब तक मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और इसी तरह से हमारे वीडियोस को देखते रहिए और नई नई जानकारियों का फायदा उठाते रहिए। जय हिंद।